Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brain, जहां बच्चों आपको क्लास केजी से क्लास 12 तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है। और अगर इसी फ्री एजुकेशन की बात करूं तो आप मेरे पीछे क्लास 11th और 12th साइंस स्ट्रीम की सबसे बेस्ट स्ट्रीम देख सकते हैं जो ऑनलाइन आपको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रही है। यहां जितने भी टीचर्स हैं साइंस स्ट्रीम के, चाहे आप फिजिक्स की बात करें, Chemistry की बात करें, मैथ्स की बात करें, बायोलॉजी की बात करें, आपको फ्री और क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है। और अगर मैं इसी सिलसिले को आगे बढ़ाऊं तो हम क्या बात करने वाले हैं आज? आज हम बात करने वाले हैं अपने Baking Soda के बारे में। किसके बारे में? Baking Soda के बारे में। लेकिन उससे पहले ये कहानी आई कहां से, वो बात मैं आपको बता दूं। जो हमारा पिछले लेक्चर चल रहे थे, वो लेक्चर्स हमारे चल रहे थे s block element के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। s block element में हमने ग्रुप वन डिस्कस कर लिया था और ग्रुप वन डिस्कस करने के बाद मैंने आपको बताया था कि उसके कंपाउंड, और अभी तक हमने कौन-कौन से कंपाउंड देख लिए थे, एक बार क्विक रिवीजन करें। हमने अभी तक कंपाउंड देख लिए थे सर, सबसे पहला वॉशिंग सोडा देखा, वॉशिंग सोडा देखा, कौन सा सोडा देखा? वॉशिंग सोडा देखा। कौन सा देखा? वॉशिंग सोडा देखा। बस एक बार आप लोग देख लीजिए वॉशिंग सोडा क्या था अपना, N A two C O three dot ten H two O था, टेन एच टू ओ था, ठीक है। इसकी कहानी की भी जरूरत आज थोड़ी बहुत पड़ेगी अपने को, जिसे अपन ने किस प्रोसेस से बनाया था? सॉल्वे प्रोसेस से बनाया था। किससे बनाया था? सॉल्वे प्रोसेस से बनाया था। अब सर ये आप बार-बार क्यों बताते हैं, तो हम पढ़ चुके हैं। बेटा मैं चीजों को बार-बार इसीलिए बताता हूं क्योंकि इनऑर्गेनिक Chemistry बच्चों को इसीलिए याद नहीं होती क्योंकि वो रिवीजन नहीं करते हैं। व्हाट मेक्स यू परफेक्ट, हमेशा ये बात याद रखना, प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट, ठीक है। दूसरा हमने बात करी थी, छोटी सी कहानी थी क्योंकि मैंने हर एक चीज आपको बताते हुए चल रहा हूं कि हाँ NaCl के बारे में बात करी थी। तीसरी कहानी जो हमने बात करी थी, हमने बात करी थी NaOH के बारे में, जिसे हम कहते थे कास्टिक सोडा, जिसे हम क्या कहते थे? कास्टिक सोडा कहते थे। क्या कहते थे? कास्टिक सोडा कहते थे। इसे बनाते किससे थे अपन? बनाते थे इसे कास्टनर कैलनर सेल से बनाते थे। किससे बनाते थे? कास्टनर कैलनर सेल से बनाते थे, कैलनर सेल से बनाते थे। ये कहानी अपन ने डिस्कस करी थी। आज की जो अपनी कहानी, अ, अपने को बात करनी है जो है अपनी Sodium Hydrogen Carbonate, जिसे अपन Baking Soda के नाम से जानते हैं। इसको हर कोई बच्चा जानता है, इसके बारे में हर किसी बच्चे को नॉलेज है व्हाट इज Baking Soda। तो समझिएगा, Sodium Hydrogen Carbonate, जिसे मैं सिंपल लैंग्वेज में मैं कहूं Sodium Hydrogen Carbonate ये होता है, या इसे मैं एक और नाम दे सकता हूं सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट। कहानी क्या है, और अगर आप ये सोच रहे होंगे कि Baking Soda और बेकिंग पाउडर में क्या डिफरेंस है, इस सारी कहानी को समझाने के लिए आज मैं आपके सामने आया हूं। तो अपने कॉपी और पेन निकाल लीजिए और फुल एनर्जी फुल जोश के साथ मेरे इस कहानी में आप लोग आ जाइए। तो शुरू करते हैं आज की कहानी Sodium Hydrogen Carbonate। आप लोगों ने त्योहारों के मौसम में केक, पेस्ट्रीज, ठीक है, अपनी ब्रेड हो गई, इनको बनाने की बहुत कोशिश करी होगी। अगर आपने केक पेस्ट्रीज बनाया होगा तो आप उसमें बेकिंग पाउडर डालते थे, सुनना, बेकिंग पाउडर डालते थे बनाने के लिए, और एक फ्लफीनेस सी आ जाती थी। क्या आ जाती थी? फ्लफीनेस सी आ जाती थी। वो किस कहानी की वजह से होती है और ये सोडियम बाइकार्बोनेट है क्या, इस कहानी के बारे में अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। एक एक पॉइंट एनसीईआरटी के पकड़ते हुए चलेंगे और उसे लिखते हुए चलेंगे। तो समझना, अगर मैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या Baking Soda के बारे में बात करूं जिसका फॉर्मूला क्या होता है, NaHCO3 होता है, NaHCO3 होता है। क्लियर है, क्या होता है, NaHCO3 होता है। Sodium hydrogen carbonate is known as a baking soda. इसे हम किस नाम से जानते हैं, Baking Soda के नाम से जानते हैं, because it decomposes on heating. ये डीकंपोज हो जाता है हीट करने पे और जनरेट करता है बबल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। क्या जनरेट करता है, बबल्स जनरेट करता है कार्बन डाइऑक्साइड के। क्या जनरेट करता है, बबल्स जनरेट करता है कार्बन डाइऑक्साइड के, जो लीव कर देता है holes in cakes and pastries and making them light and fluffy. अब समझना, अगर आपने केक और पेस्ट्रीज में Baking Soda डाला, जनरली बेटा हम Baking Soda नहीं डालते हैं केक और पेस्ट्रीज में, जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है वो थोड़ी सी उन्होंने कहानी मिसिंग दी हुई है, उस कहानी को समझना। एक्चुअली जो हम डालते हैं केक और पेस्ट्रीज में वो डालते हैं बेकिंग पाउडर। छोटा सा डिफरेंट, डिफरेंस है Baking Soda में और बेकिंग पाउडर में, जिसे मैं नीचे लिखने की कोशिश कर रहा हूं, समझना। आप Baking Soda लो, आप क्या लो, Baking Soda लो, क्या लो, Baking Soda लो, जो कि है सोडियम बाइकार्बोनेट। नोट डाउन कर लेना, कनेक्टिंग कॉन्सेप्ट करके लिख लेना, कनेक्टिंग कॉन्सेप्ट करके लिख देना, कनेक्टिंग कॉन्सेप्ट करके लिख देना। आप कोई भी बेक-, आ, आपने Baking Soda ले लिया और कोई भी ईडेबल एसिड ले सकते हैं। आप क्या ले सकते हैं, ईडेबल एसिड ले सकते हैं, ठीक है, जो हाइड्रोजन आयन दे रहा हूं। जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पे ले लिया tartaric acid, tartaric acid, tartaric acid. What is edible? Edible मतलब जिसे अपन खा सकते हैं, ईडेबल मतलब जिसे अपन खा सकते हो। अगर Baking Soda में आपने कोई ईडेबल एसिड ले लिया तो ये किसमें क्या बना देता है, ये बना देता है बेकिंग पाउडर। क्या बना देता है, बेकिंग पाउडर। कोई छोटा सा डिफरेंस है, कोई लार्ज डिफरेंस नहीं है। क्या बना देता है, बेकिंग पाउडर। छोटा सा स्लाइट डिफरेंस है, आपका मिल जाता है बेकिंग पाउडर। और जब इसे गर्म किया जाता है, क्या किया जाता है, जब इसे गर्म किया जाता है, क्या किया जाता है, जब इसे गर्म किया जाता है तो आप देखना ये किसमें टूट जाता है, Na2CO3 में टूट जाता है और CO2 में टूट जाता है और किसमें टूट जाता है, H2O में टूट जाता है। इस CO2 और H2O के, CO2 के निकलने की वजह से जो आप केक और पेस्ट्रीज मुझे देख सकते हैं, कुकिंग वुकिंग अपने को आती नहीं है भैया, आती नहीं है, बस हाथ में लेके थोड़ा दिखावा अच्छा लगता है ना, बच्चों को फील आना चाहिए, वाह यार अनुराग सर हैं जो आज केक हमको बनाना सिखाएँगे। तो केक मेरा फ्लफी फ्लफी और बहुत टेस्टी भी है, बहुत टेस्टी भी है। इसमें मैंने मिलाया हुआ है बेकिंग पाउडर, जिसकी वजह से ये जो CO2 निकली इसमें क्या आ गई, फ्लफीनेस आ गई। क्या आ गई, फ्लफीनेस आ गई। चलिए ठीक है सर, क्लियर हो गया। अब अगर आपको इसे बनाना है, अगर आपको इसे बनाना है, अब आप इसे बनाएँगे कैसे, आप इसे बनाएँगे कैसे, तो सुनना, या तो आप इसे, या तो आप इसे डायरेक्ट बना सकते हैं। Sodium hydrogen carbonate is made by saturating, uh, made by saturating a solution of sodium carbonate. Sodium carbonate का सॉल्यूशन ले लो, uh, विथ कार्बन डाइऑक्साइड। आपने क्या ले लिया, सोडियम कार्बोनेट का सॉल्यूशन ले लिया, उसमें CO2 पास करियो, um, uh, CO2 पास करियो, H2O पास करा, आपको डायरेक्ट सोडियम बाइकार्बोनेट मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट मिल जाएगा। The white crystalline powder of sodium bicarbonate being less soluble and get separate out. आपने सोडियम कार्बोनेट लिया, आपकी क्या मिल गई, आपने CO2 डाला और H2O डाला, आपका क्या मिल गया, सोडियम बाइकार्बोनेट मिल गया। क्या मिल गया, सोडियम बाइकार्बोनेट मिल गया। लेकिन बेटा इसे बनाने के लिए अपन दूसरी प्रोसेस भी यूज कर सकते हैं। क्या आपने इससे पहले हैबर, ओ, हैबर प्रोसेस कह रहा हूं, सॉल्वे प्रोसेस के बारे में बात करी है? अगर करी है तो मैं दूसरी प्रोसेस बताता हूं, पहले इसे नोट डाउन कर लीजिए। अभी तक की कहानी क्या है सर? अभी तक की कहानी ये है कि हम Baking Soda बनाने का आ, कोशिश कर रहे हैं। यही Baking Soda जो कि किसी एडिबल एसिड से मिलके क्या बनाता है, बेकिंग पाउडर बनाता है। क्या बनाता है, बेकिंग पाउडर बनाता है। जब इसे अपन डालते हैं तो क्या निकलती है, हीट करने पे CO2 निकलती है। इसी CO2 के निकलने की वजह से, अब CO2 gas है, जब CO2 उड़ती है तो भैया जब हम ब्रेड या क्या बना रहे हैं, अपना केक बना रहे हैं, CO2 अपने साथ उड़ती है तो भैया जो सब्सटेंस है उनको लेके भी उड़ती है, और जो फ्लफीनेस आती है वो CO2 के निकलने की वजह से आती है। ये हमने देख लिया। सर इसे बनाते कैसे हैं? सिंपल तरीके से मैं बोलूं, पहली मेथड बोलूं जो कि एनसीईआरटी में दी है, क्योंकि मुझे एकदम एनसीईआरटी बेस्ड चलना है, जो कि एनसीईआरटी में दी है वो ये दी हुई है कि भैया आपने सोडियम कार्बोनेट का सैचुरेटिंग सॉल्यूशन ले लिया, उसमें CO2 पास कर दी, तो सोडियम कार्बोनेट में CO2 और H2O पास करा तो सोडियम बाइकार्बोनेट बन गया। क्या बन गया? सोडियम बाइकार्बोनेट बन गया, जिसे Baking Soda के नाम से जानते हैं। ये एक व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड के फॉर्म में आता है। क्लियर है? चलो पहले इसे नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ाता हूं कहानी को। चलिए अगर इतना नोट डाउन कर लिया तो दूसरी प्रोसेस जो होती है बेटा, शायद आप लोगों ने सॉल्वे प्रोसेस सुनी होगी। क्या सुनी होगी? अपनी सॉल्वे प्रोसेस सुनी होगी। कौन सी प्रोसेस सुनी होगी? सॉल्वे प्रोसेस सुनी होगी, जिससे अपन क्या बना रहे थे, जल्दी बताइए, जिससे अपन वॉशिंग पाउडर बना रहे थे। तो समझना, हम अमोनिया पे अगर CO2 पास करें और H2O पास करें तो सबसे पहले हमको मिलता था अमोनियम कार्बोनेट। क्या मिलता था हमको? अमोनियम कार्बोनेट मिलता था। इसी अमोनियम कार्बोनेट पे हम अगर वापस अमोनियम कार्बोनेट पे हम वापस CO2 और H2O पास करते थे, अमोनियम कार्बोनेट पे वापस CO2 और H2O पास करते थे तो हमें मिल जाता था अमोनियम बाइकार्बोनेट। क्या मिल जाता था हमें? अमोनियम बाइकार्बोनेट मिल जाता था, हमें अमोनियम बाइकार्बोनेट मिल जाता था। ठीक है, अब ये जो अमोनियम बाइकार्बोनेट आता था, अमोनियम बाइकार्बोनेट आता था, इस पे अगर हम इस पे अगर हमने NaCl पास कर दिया, NaCl पास कर दिया तो ध्यान दीजिए मेरा क्या मिल गया, NaHCO3 मिल गया। क्या मिल गया? NaHCO3 मिल गया। और मेरा क्या मिल गया? sodium chloride मिल गया। क्या मिल गया? sodium chloride मिल गया। ये जो NaHCO3 होता है यही अपना कहलाता है Baking Soda. क्या कहलाता है? Baking Soda कहलाता है। या तो आप इस प्रोसेस से बना सकते हैं, और वापस आपने इसको अगर गर्म कर दिया तो ये वापस Na2CO3 में टूट जाएगा और आपका वॉशिंग सोडा बन जाएगा। या तो आप इस मेथड का यूज कर सकते हैं। इसे नोट डाउन कर लो, इसे नोट डाउन कर लो। तो एक ये जो छोटी सी कहानी थी, एक जो छोटी सी कहानी थी कि हाँ भैया Baking Soda और बेकिंग पाउडर में क्या डिफरेंस है, सोडा से पाउडर कैसे बनाया जाता है, स्मॉल अमाउंट में कोई एडिबल एसिड डाल दो, जैसे अपन ने टार्टरिक एसिड का यूज कर लिया, अपना बेकिंग पाउडर बन गया। क्या बन गया? बेकिंग पाउडर बन गया। जो फ्लफीनेस आती है, केक्स पेस्ट्रीज हो गई, वो किस वजह से आती है? अपने CO2 के निकलने की वजह से आती है। किस वजह से आती है? CO2 के निकलने की वजह से आती है, ठीक है। अब चलो इसका यूज किसमें किया जाता है, इसका यूज किसमें किया जाता है। चलो हमको सर समझ आ गया कि पहली कहानी ये हो गई कि इसका यूज हम कर रहे हैं, अ, इन द फॉर्म, अ, बेकरी में कर रहे हैं। दूसरे यूज इसके क्या होते हैं? Sodium हाइड्रोजन कार्बोनेट एक माइल्ड एंटीसेप्टिक का भी काम करता है। किसका काम करता है? माइल्ड एंटीसेप्टिक का भी काम करता है, ठीक है। किसका काम करता है? एक माइल्ड एंटीसेप्टिक का भी काम करता है। किसमें काम करता है? ये स्किन इन्फेक्शन में काम करता है। किसमें? स्किन इन्फेक्शन में। दूसरा, ये एक फायर एक्सटिंग्विशर का काम करता है। किसका काम करता है? ये एक फायर एक्सटिंग्विशर का काम करता है। किसका काम करता है? फायर एक्सटिंग्विशर का काम करता है। इसके ये जो दोनों यूज हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बेकिंग इंडस्ट्री में यूज़ किया जाना, फायर एक्सटिंग्विशर के तौर पे यूज़ किया जाना और माइल्ड एंटीसेप्टिक के तौर पे यूज़ किया जाना। जब क्लास 10वीं में पढ़ते हैं तो ये फायर एक्सटिंग्विशर की मैकेनिज्म भी बताई जाती है, लेकिन अभी अपने सिलेबस में इतना नहीं दिया हुआ है, इसलिए मैं ज़्यादा डेप्थ में नहीं जा रहा हूँ। बस इतना बता रहा हूँ कि फायर एक्सटिंग्विशर में भी सोडियम बाइकार्बोनेट का यूज़ किया जाता है। तो सर अभी तक की जो कहानी थी, जो हम कंपाउंड्स के बारे में बात कर रहे थे, उस कहानी को मैंने खत्म कर दिया। किन किन कंपाउंड के बारे में बात कर लिया सर? सोडियम कार्बोनेट के बारे में, जिसे बी-, अ, वॉशिंग सोडा कहते थे, NaCl, NaOH, और लास्ट में अपन ने Baking Soda के बारे में बात कर ली। ये एक छोटी सी कहानी थी जो मुझे सुनानी थी, क्योंकि बेटा देखिए मैं ये चाह रहा था कोई भी लेक्चर मैं लाऊं आपके सामने। वैसे तो आप जानते थे मैंने सारे बड़े-बड़े लेक्चर बनाए हैं, लेकिन मैं ये यहाँ पे चाह रहा था कि ये जो मैं लेक्चर आपके सामने लेके आऊँ वो बहुत छोटे वे में ले आऊँ, ताकि एक एक कंपाउंड आपको क्लियर हो जाए। अब आने वाले लेक्चर में जो अपनी कहानी होगी वो होगी अपनी ग्रुप 2 एलिमेंट की। ग्रुप 2 एलिमेंट जिनको अल्कलाइन अर्थ मेटल कहते हैं, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे, उनकी केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे, और फिर हम बात करेंगे ग्रुप 2 के कंपाउंड के बारे में भी। उसके भी कंपाउंड में एक एक करके आपको अलग-अलग बताऊंगा ताकि का-, पूरी कहानी सिस्टमैटिक वे में चले जाए और आपका s block element कंप्लीट हो जाए। क्या कंप्लीट हो जाए? s block element कंप्लीट हो जाए। लेकिन यहां पे आपका s block element में अल्कली मेटल कंप्लीट हो चुका है। और जैसे कि मैं हमेशा बात करता हूं, Magnet Brains बेटा आपको क्लास केजी से क्लास 12 तक फ्री और क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करता है। हम और मेरी जितनी भी टीम आपने देखी वो दिन रात मेहनत कर रही है ताकि आपके लिए बेस्ट से बेस्ट कंटेंट ला सके। लेकिन कई बार होता है कि आपको वीडियोस नहीं मिल पाते, तो आप हमारी ऐप पे या वेबसाइट पे जा सकते हैं। आप जैसे ही W W W dot magnet brains dot com type करेंगे आपको एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। हमारी वेबसाइट का फ्रंट पेज है जहां पर लिखा हुआ है कि इंडिया का नंबर 1 चैनल है जो कि 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। और मैं यहां आपसे कह दूं, चाहे आप नीट और जेई की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, आप किसी कंपटीशन की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, मैं जो आपको कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूं आप देखेंगे एज इट इज रिफ्लेक्ट होगा नीट में। किस में रिफ्लेक्ट होगा? नीट में रिफ्लेक्ट होगा। चलो यहां तक आने के बाद आपको क्या करना है कि आपको क्लास 11th पे क्लिक करना है या क्लास 12th पे। जैसे मैं दोनों क्लासेस ले रहा हूं, जैसे ही आप क्लिक करेंगे मैं और मेरे सब्जेक्ट टीचर्स, जितने भी सब्जेक्ट टीचर्स हैं यहाँ पे मैग्नेट ब्रेन टीम में, आपको पढ़ाते हुए दिख जाएंगे। हम बुक 1 ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, आपको किस पे टिक करना है, क्लिक करना है, बुक 2 पे क्लिक करना है। आप जैसे ही करेंगे आपको ऐसे सिस्टमैटिक लेक्चर दिख जाएंगे। वैसे ये बुक 1 के लेक्चर हैं, आपको सिस्टमैटिक वे में दिख रहे हैं, चैप्टर 1 चैप्टर 2। इन लेक्चर्स में आपको सारी, अ, क्या दिख जाएंगे, इस चैप्टर में सारे लेक्चर्स लाइन बाय लाइन आपको मिल जाएंगे। सिंगल क्लिक करने पे मैं आपको पढ़ाता हुआ दिख सकता हूं। अब आपको क्या करना है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है आपको ये जानकारी कैसी लगी, क्योंकि मैं हमेशा ये चाहता हूं कि भैया ऑनलाइन में भी हम ऑफलाइन वाला फील ले सकें और टू वे इंटरेक्शन कर सकें। और ये जो हमारा फ्री एजुकेशन का मोटो है इसे लोगों तक शेयर करें ताकि लोग भी बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन का फ़ायदा ले सकें। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में ग्रुप टू एलिमेंट के साथ, तब तक बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you so much.